मैं मोहित एक और वीडियो के साथ। आज जो binoculars हैं वो करीब पाँच binoculars हैं, लेकिन सारे टेन बाई फोर्टी टू हैं। टेन एक्स पावर और फोर्टी टू एम एम लेंस का साइज़। आपको पता है कि एक बहुत ही स्टैंडर्ड साइज़ है एट बाई फोर्टी टू और टेन बाई फोर्टी टू। तो अगर आप साइट सीइंग करने जाते हैं या वाइल्ड सफारी पे जाते हैं या घूमने जाते हैं या बर्ड वॉचिंग करनी है या बुश वॉकिंग करनी है, आ, कहीं भी जाना है आपने, एक जनरल यूज़ के लिए binocular चाहिए तो ten by forty two roof prism के अंदर बहुत ही पॉपुलर डिज़ाइन है। Ten x power forty two lens का डायमीटर और roof prism जो कॉम्पैक्ट होते हैं। इस तरह से ये पांच बॉक्स में आते हैं। पहला जो बॉक्स है आपका ये गेम कीपर है, इस तरीके से आता है टेन बाई फोर्टी टू और इसका ये बैग इस तरह से अंदर आता है और ऊपर binoculars होके आता है। आ, मैंने ये वीडियो बनाने के लिए ये इसका पैक खोला है। और दूसरा ये आपका आउटलैंड का है ten by forty two Celestron में अगेन। ये तीसरे नंबर पे Hawke का है, चौथे नंबर पे लग्जन कंपनी का है, इम्पोर्टेड है, और पाँचवें नंबर पे एक और इम्पोर्टेड है लग्जन कंपनी का ही टेन बाई फोर्टी टू। ये जो पांचों binocular हैं इसमें पहले चार जो हैं वो वाटर प्रूफ है, पांचवा जो है वो बजट में है और वाटर प्रूफ नहीं है। मैं ये डब्बे हटा देता हूँ, अब आगे की बात करते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं ये binoculars हैं। अगर आपको कैमोफ्लाज कलर में binocular पसंद आते हैं आ, तो इस तरीके से ये गेम कीपर का जो निकाला है, आ, जितने भी मैंने binoculars में परफॉर्मेंस चेक की, आ, मुझे ऑनेस्टली जो मल्टी कोटेड लेंसेज हैं वो इस binocular के लगे। आ, अच्छा, इसमें फील्ड भी बहुत बढ़िया था और अच्छी ग्रिप आती है, एक सॉलिड बना हुआ binocular है। मेरे ख्याल से पॉलीकार्बोनेट बॉडी में होना चाहिए। बैक फोर प्रिज्म में है, मल्टी कोटेड लेंसेज है, वाटर प्रूफ है, मेन चीज़। आई रिलीफ अच्छा है, करीब चौदह मिलीमीटर है, छः सौ अठारह ग्राम इसका वज़न है। एज टू एज शार्पनेस अच्छी है, व्यूज़ बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे तरीके से सेट हो जाता है डायोप्टर से और राइट आई एडजस्टमेंट से। नियरेस्ट फोकसिंग डिस्टेंस जो मैंने इसमें देखा वो करीब साढ़े चार मीटर था। आ, मुझे ये binocular बहुत पसंद आया। सेकंड binocular जो मैंने चेक किया इसी के साथ सेलेस्ट्रॉन का ही, ये ब्लैक कलर में आउटलैंड सीरीज़ में आता है। इसमें eight by forty two, ten by forty two, ten by fifty types के आते हैं, छोटे में भी आता है एट बाई ट्वेंटी फाइव। इसमें भी आई रिलीफ अच्छा है, लगभग सेम स्पेसिफिकेशंस हैं, वही साढ़े चार metre nearest focus distance, waterproof में है, बैक फोर में है, roof prism में है और कंपनी क्लेम करती है मल्टी कोटेड है, लेकिन मुझे मल्टी कोटेड इतने ज़्यादा लगे नहीं, मुझे ये फुली कोटेड binocular लगा। इमेज ब्राइटनेस की बात करें तो गेम कीपर सीरीज़ आउटलैंड से हल्का सा एज ऊपर है ब्राइटनेस लेवल में, हालांकि बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस बिल्कुल सेम है। आ, आगे चलें, आ, तीसरा binocular जो है ये अगेन पॉलीकार्बोनेट बॉडी में बना हुआ हॉक का है, ग्रीन कलर में है, काफ़ी अच्छी सॉलिड बिल्ड है और डिज़ाइन थोड़ा सा यूनिक है। इस तरह का डिज़ाइन है जो आपको अपील भी कर सकता है बहुत अच्छे तरीके से, और ये बिल्कुल स्टिक हो जाते हैं binoculars. थोड़ा सा हैवी है, 618 ग्राम के मुकाबले 670 ग्राम में है। मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस भी इसमें पाँच मीटर है, इनमें साढ़े चार मीटर था। लेकिन अच्छी बात यह है कि <coughs> इसका जो आई रिलीफ है वो 15 मिलीमीटर है, तो इनसे थोड़ा सा बेटर है। और जो फील्ड ऑफ व्यू भी है वो कंपनी क्लेम कर रही है तीन सौ फीट वन थाउजेंड स्क्वायर यार्ड में, तो इसका मतलब एक हज़ार स्क्वायर यार्ड में अगर हम देखते हैं तो 300 फीट का एरिया आपको दिखाई देता है। तो आ, अच्छा binocular है, आ, मैंने इसको भी चेक किया, ये भी अच्छा शार्प इमेज थी, आ, लेकिन इन तीनों में मैं ब्राइटनेस फिर कहूँगा हल्की सी जो एज था वो गेम कीपर का था। आ, मुझे ये तीनों binoculars अच्छे लगे, इनमें कोई कंप्लेंट नहीं है। तीनों binoculars आपको हमारी साइट पे मिल जाएंगे। चौथे पे चले आ, तो लग्जन कंपनी का है, आ, ये भी वाटरप्रूफ कैटेगरी में आता है, आ, सिंपल डिज़ाइन है और बहुत अच्छे से फोकस हो जाता है। इन्हीं binoculars की तरह आ, एक अच्छा वाइड फील्ड ऑफ व्यू दिखाता है, लाइट वेट है, मेरे ख्याल से उसी वज़न में होगा ये भी, आ, या हो सकता है दस ग्राम हल्का ही हो। मेन चीज़ है कि बजट में है। आ, इसमें भी मुझे अच्छी बात लगी कि तीन चार बार आप क्लिक करेंगे तो आ, अपने आई रिलीफ के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। वाटरप्रूफ में है ये भी। ये सिल्वर रिंग जो आप देख रहे हैं ये फोकसिंग के लिए है, थोड़ा सा हार्ड है, स्टिफ है हल्का सा। आ, मैं समझ सकता हूँ क्योंकि ये बजट में है थोड़ा और इनसे लगभग आधी कीमत पे है। तो अगर आपको वाटरप्रूफ में चाहिए हो और बजट में चाहिए हो, back four roof prism multi coated lenses में, तो एक अच्छी चॉइस है। लास्ट में चलें, आ, ये भी टेन बाई फोर्टी टू है, मेरे ख्याल सबसे लाइट वेट शायद यही होगा। जहाँ तक व्यूज़ की बात करें तो व्यूज़ एक्सेप्टेबल है, ठीक क्वालिटी के हैं। इनके मापदंड के हिसाब से ये binocular थोड़ा सा इनसे लैक करता है, लेकिन वैसे देखने में बजट के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी में बिल्कुल सही परफॉर्मेंस है। और प्राइस जो ब्रांडेड है उनसे करीब वन थर्ड कीमत आप मान के चलिए <coughs> रेट्स पे है। एक चीज़ जो इसमें अच्छी है, इन सबसे बेटर है, वो ये है कि नियरेस्ट फोकसिंग डिस्टेंस इसका जो है वो करीब ढाई मीटर है। किसी का भी साढ़े चार पाँच मीटर से कम नहीं है, लेकिन इसका मिनिमम फोकसिंग डिस्टेंस पास है। ये वाटरप्रूफ में नहीं है, लेकिन बैक फोर प्रिज्म है और मल्टी कोटेड लेंसेज हैं और roof prism डिज़ाइन है। सबसे लाइट वेट है और नियरेस्ट फोकसिंग डिस्टेंस इसका ढाई मीटर है। इमेज क्वालिटी अच्छी है, एक्सेप्टेबल है। आ, इनकी थोड़ी बेटर है क्योंकि ये ऊपर हाई रेंज के हैं। <coughs> इन सब में जो बेस्ट मुझे लगा, जिसकी पिक्चर सबसे ज़्यादा ब्राइट थी, शार्प तो सभी की है, क्रिस्प है पिक्चर, हल्का सा जो एज था वो गेम कीपर का लगा। आ, इन सब के साथ कैप्स लगी लगाई आती हैं, हैंगिंग है तो खो नहीं सकती। इनके बैग्स पे भी एक नज़र मार लें। आ, ये लास्ट वाला जो binocular है ये उसका बैग है, अच्छी क्वालिटी का बैग है, अच्छा पैडिंग वाला बैग है, आ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, एक ये वाला बाइनॉक ये बैग है, आ, ये किसके साथ है? ये वाला जो बैग है आ, ये मैंने अभी पता किया, ये इसके साथ आता है लग्जन के साथ। आ, ये भी अच्छा बैग है, नियोप्रीन में है। इसके बाद दो बैग्स और हैं, एक ये हॉक का है, ये भी अच्छी क्वालिटी का पैडिंग है, इस बैग इस वाले बैग से थोड़ा बेटर है। ये हॉक कंपनी के साथ आता है। और सेलेस्ट्रॉन का गेम कीपर, इसमें हल्की सी पैडिंग कम है लेकिन ये भी अच्छी क्वालिटी में है, एक आउटसाइड पॉकेट भी है और इस तरीके से मैनुअल भी साथ में आता है। तो मुझे ये binoculars सारे ही अच्छे लगे, वैल्यू फॉर मनी है। अगर आपके पास बजट कंस्ट्रेंट नहीं है और दस से बारह हज़ार का आपका बजट है तो मेरे ख्याल गेम कीपर इन सब में थोड़ा सा ब्राइट इमेज होने की वजह से हल्के से नंबर मैं इसको ज़्यादा दूंगा। बाकी परफॉर्मेंस सबकी मोर और लेस सेम है। लास्ट वाला है वो वैल्यू फॉर मनी है और जो लग्जन का ये वाला है ये आधे दाम पे है लेकिन वाटरप्रूफ है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। आ, मेरे लिए चूज़ करना बड़ा मुश्किल है। अगर मैं बजट पे हूँ और मुझे वाटरप्रूफ नहीं चाहिए, जो कि अमूमन हमें नहीं चाहिए होता, तो शायद मैं लास्ट वाला लूँगा। और अगर मुझे वाटरप्रूफ में बजट में चाहिए तो शायद ये मैं लग्जन वाला लूँगा। और अगर बजट की मुझे कोई कमी नहीं है और मुझे बेस्ट चाहिए तो इस स्लॉट में जो बेस्ट है वो सेलेस्ट्रॉन का है। अगर मुझे अच्छा बॉडी चाहिए पॉली पॉलीकार्बोनेट में और आई रिलीफ थोड़ा बेटर चाहिए तो फिर मैं शायद हॉक में जाऊंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ फर्दर क्वेश्चंस पूछने हैं या हमारी साइट से लेना है indiabinocularshop.com और मेरा फ़ोन नंबर 9899212222 9560687095। मैं मोहित अब साइन ऑफ करता हूँ। आपके क्वेश्चंस वेलकम रहेंगे। Thank you.